नमस्कार दोस्तों, आज आपका हमारे YouTube channel में स्वागत है। तो दोस्तों आज मैं आपके लिए एक नई वीडियो लेकर आया हूं। तो दोस्तों वो नई वीडियो है ceiling fan का कनेक्शन कंडेंसर के साथ और मोटर के जो तार होते हैं तीन तार, उनके साथ कैसे करें। तो दोस्तों वीडियो को अंत तक देखना ना भूलें और जो भी दोस्त हमारे YouTube channel पर नए हैं वो हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करना ना भूलें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। तो दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा कि जो ceiling fan होता है, छत का पंखा होता है, उसके जो तीन तार होते हैं मोटर के और जो कंडेंसर के दो तार होते हैं, उनका कनेक्शन किस प्रकार किया जाए, क्योंकि घर बैठे हम कनेक्शन इस, इनका कर सकते हैं, कोई भी ज़्यादा बड़ी दिक्कत नहीं आती। हम मिस्त्री को, मिस्त्री पचास सौ रुपये ले लेता है, जो फिजूल खर्ची होता है, वो घर बैठे कनेक्शन आप कर सकते हैं और दो मिनट या पाँच मिनट में आप कनेक्शन कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो को अंत तक देखना ना भूलें। तो दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों इसमें जो ये तीन तार हैं, ये इसमें रेड और जो पीला और जो, जो ये ब्लैक तार है, ये हैं पंखे के तार हैं, और जो दो ये सफ़ेद तार हैं ये कंडेंसर कैपेसिटर के तार हैं। तो इनका कनेक्शन हम तीन तार और जो दो तार हैं कैपेसिटर के, इनका कनेक्शन हम किस प्रकार करेंगे, तो दोस्तों आज मैं आपको यही बताऊंगा। ध्यानपूर्वक देखना दोस्तों किस प्रकार हम कनेक्शन करते हैं। तो दोस्तों जो तीन तार हैं इनमें आपको सबसे पहले एक कॉमन वायर मानना पड़ेगा। तो कॉमन वायर हम काले तार को मान लेते हैं, काले जो तार है उसको हम कॉमन वायर मान लेते हैं, और जो दो तार है इनका कनेक्शन हम कंडेंसर के वायर के साथ कर देते हैं। तो दोस्तों काला तार तो हम, जो काला वायर है उसको तो हमने कॉमन वायर मान लिया, और जो दो तार हैं रेड कलर का और जो पीला कलर का, उसका कनेक्शन हमने कंडेंसर के साथ कर दिया। दोस्तों कंडेंसर कर देते हैं। तो दोस्तों जो भी दोस्त हमारे YouTube channel पर नए हैं वो हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब ज़रूर कर दे और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दे। तो दोस्तों जो ये काला तार है इसको तो हमने कॉमन वायर मान लिया, और जो कॉमन वायर दोस्तों, जो कॉमन वायर मानोगे उसका कनेक्शन कैपेसिटर के साथ नहीं होगा। तो दोस्तों दोबारा ध्यान दे देकर सुन लो, जो कॉमन वायर मानेंगे उसका कनेक्शन कंडेंसर के वायर के साथ नहीं होगा, और जो दो अदर दो तार होंगे उनका कनेक्शन कैपेसिटर के वायर के साथ होगा। तो दोस्तों हमने कैपेसिटर का एक तार वायर का कनेक्शन मोटर के एक लाल तार के साथ का कनेक्शन कर दिया और एक पीले तार के साथ कनेक्शन कर दिया। कंडेंसर कोई, कोई सा भी रंग का हो सकता है, पीले रंग का हो सकता है, सफ़ेद रंग का हो सकता है, काले रंग का हो सकता है, आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। तो दोस्तों जो कॉमन वायर है उसका कनेक्शन हम बीच वाले वायर में करेंगे, जो बीच वाले टर्मिनल है उसमें करेंगे। तो ये हमने कर दिया, और जो लाल तार है उसका कनेक्शन हम ऊपर वाले में कर देंगे।
दोस्तों जो भी दोस्त हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं वो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। और जो ये पीला तार है उसका कनेक्शन हम नीचे वाले वायर में कर देंगे। दोस्तों हमने कनेक्शन कर दिया। और दोबारा देख लो दोस्तों, कॉमन वायर हमने काला तार को माना है और जो लाल तार पीला तार था उसका कनेक्शन हमने कैपेसिटर के वायर के साथ कनेक्शन कर दिया। तो दोस्तों अब हम कनेक्शन को जांचने के लिए लाइट में इसके तार लगाएंगे। तो लाइट में लगाने के लिए हम दो, दो टर्मिनल आपको दिख रहे होंगे, तो इनमें आपको लाइट के तार लगाने हैं। तो दोस्तों इसके लिए हम एक डोरी लेते हैं और इसका कनेक्शन हम इसमें करेंगे, ऊपर वाले में और नीचे वाले में। दोस्तों हम इनका कनेक्शन करते हैं, ऊपर वाले में और नीचे वाले में कनेक्शन कर देंगे, जिससे पता तो चल जाएगा कि कनेक्शन सही है या नहीं है। दोस्तों हमने कनेक्शन कर दिया। ये क्या हो गया, ये कर दिया। दोस्तों लाइट जब इसको लाइट में लगाएंगे, लाइट में लगा दिया तो दोस्तों ये कोई रेस्पॉन्स नहीं दे रहा है, हल हिल हिल डुल रहा है लेकिन ये कोई रेस्पॉन्स नहीं दे रहा है। तो दोस्तों जब हम इसको लाइट में क्या हटाएंगे तो हमको पता चलेगा कि इसमें कुछ ना कुछ कनेक्शन में गड़बड़ी हुई है। तो दोस्तों हम लाइट के तार को हटा देते हैं और इनके कनेक्शन को दोबारा जांचते हैं। तो दोस्तों इनको हम दोबारा खोल लेते हैं। ये खोल लिया। तो दोस्तों हमने एक छोटी सी गड़बड़ी की है जो आपको मैं बता देता हूँ। तो दोस्तों आपको हमेशा ध्यान रखना है कि ceiling fan में जो लाल तार और पीला तार हमेशा नब्बे परसेंट या पचानवे परसेंट है, लाल तार पीला तार और जो काला वायर है इसके स्थान पर नीला सफ़ेद कुछ भी आ सकता है, लेकिन आपको जो लाल तार है उसको ही कॉमन वायर मानना पड़ेगा। और जो पीला तार है उसका कनेक्शन और जो काला रंग का जो वायर है उसका कनेक्शन आपको कैपेसिटर के वायर के साथ करना पड़ेगा। तो दोस्तों जो ये लाल तार है उसको हमने कॉमन वायर मानना पड़ेगा, तो इसका कनेक्शन हमेशा कॉमन वायर का कनेक्शन ऊपर ऊपरी वाले में टर्मिनल में करेंगे, ऊपर वाले टर्मिनल में कर देंगे। तो ये कर दिया। और दोस्तों जो पीला वायर है उसका कनेक्शन हम कंडेंसर के एक वायर के साथ कर देंगे और उसका कनेक्शन हमेशा बीच वाले में ही करेंगे।
और दोस्तों जो काला वायर है उसका कनेक्शन हम नीचे वाले टर्मिनल में करेंगे। तो दोस्तों ये आपको हम कनेक्शन दोबारा बता देता हूँ। जो लाल वायर है उसका कनेक्शन उसको कॉमन वायर मानना है और उसका कनेक्शन हमेशा ऊपर वाले टर्मिनल में करेंगे, और जो पीला वायर है उसका कनेक्शन बीच वाले टर्मिनल में, और जो काला वायर है उसका कनेक्शन नीचे वाले टर्मिनल में करेंगे। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो उसको कृपया लाइक ज़रूर कर।